हेलो साथियों, एक टॉपिक एक वीडियो वाली क्लास में आपका स्वागत है। और वीडियो नंबर है 69 यानी उनहत्तर नंबर वीडियो। टॉपिक चल रहा था आपका अनुपात समानुपात, जिसमें अनुपात की दो क्लास हो चुकी। आज शुरू करेंगे समानुपात। समानुपात क्या होता है? प्रपोर्शन बोलते हैं ना इंग्लिश में इसको। जब सवाल देखेंगे तो आप बातों को समझ पाएँगे, अभी ऐसे कुछ आपको समझ में नहीं आएगा। ये टॉपिक है जो आपको दिख रहे हैं। इसमें सबसे पहले ये निकालना है कि जैसे कोई चार पद अगर दिए गए हैं तो वो समानुपाती हैं या नहीं है, इनको कैसे जानते हैं? कोई भी चार पद दिए गए, जैसे मान लीजिए दिया गया चार, सोलह सोलह व चौसठ, ये प्रोपोर्शनल है या नहीं है, समानुपाती है या नहीं है। इसके लिए क्या करते हैं, यहाँ पर देखिए लिखा है ना, क्या लिखा है, बाह्य पद का गुणनफल और मध्य पद का गुणनफल अगर इक्वल होता है तो दिए गए चारों पद समानुपाती होते हैं, प्रोपोर्शनल होते हैं। अगर इक्वल नहीं होता है तो समानुपाती नहीं होते हैं। बाह्य पद और मध्य पद का मतलब ये है कि जो ये पहला लिखा गया है और ये जो लास्ट वाला, ये दोनों क्या है, बाह्य पद है या बाहरी पद है, ठीक है। बाकी जो इस समानुपात के साथ में लगे हुए ये 16 और 16, ये दोनों क्या है, ये दोनों आंतरिक पद हैं, ठीक है, अंतः पद हैं। तो इनका गुणा करके देखते हैं। बाह्य पद का गुणनफल कर लो चार का चौसठ में गुणा, मध्य पद का गुणनफल कर लो सोलह का सोलह में गुणा। भाई साहब सोलह सोलह का गुणा होता है दो सौ छप्पन और ये भी होगा दो सौ छप्पन, दोनों इक्वल है। सो you can say कि ये चारों पद प्रोपोर्शनल है, ठीक है। इनमें से अगर कोई एक पद बीच का गायब हो जाए तो उसको कैसे निकालते हैं, उसके लिए यहां पर पूरा खाका तैयार किया गया है। ए बी सी डी समानुपाती हैं तो A B sorry A B नहीं, ए डी का गुणनफल बराबर बी सी का गुणनफल इक्वल होता है, ठीक है। बताता हूं, देखो यहां पे समझो क्या कहना चाहता हूं। देखो यहां पे आ, ये अगर प्रोपोर्शनल है ना तो ए डी इक्वल क्या होता है, बी सी, ठीक है भैया। इसमें और क्या कर सकते हो पता है आपको, इसमें और एक काम और ये कर सकते हो आप कि इसमें अगर एक पद गायब है कोई तो अगला पद यहां से आप निकाल सकते हो, ठीक है। समझते चलो इसमें कैसे स्टेप बाय स्टेप चीजों को। देखिए जैसे मैंने क्या बताया, अगर ए बी सी डी क्या है, चारों प्रोपोर्शनल है, तो ये ए का मल्टीपल डी में और बी का सी में, ठीक है। क्लास चल रही है। और यहाँ पे समझो आगे, ये फार्मूले सब इसी से जन्म लेते हैं, यहीं से। और अगर ये सब चीजें हम ना भी समझें, मतलब बहुत ज्यादा इनको एक्सप्लेन ना करें, तो सिंपल शब्द में आप समझ लो। सिंपल शब्द में ए अनुपात बी, अनुपात का मतलब भाग करना होता है, होता है ना, सी अनुपात डी, मतलब ये क्या है, बटे में, ठीक है, बीच में क्या है, बराबर का चिन्ह है, क्रॉस मल्टीपल होता है। फाइनल में यही बनता है, यही मेन है, सर्वे सर्वा यही मुखिया है। यही चीज अगर आपको याद है तो आप प्रोपोर्शनल वाला जितना भी कहानी है सब आराम से कर जाएंगे। जैसे अभी आगे जब सवाल आएंगे तब आपको समझ में आएगा कि कैसे ये सारी चीजें हैं, इनका क्या सिस्टम है।
देखिए जैसे पहला क्या है, कह रहा है ये चारों पद समानुपाती हैं या नहीं है, समझना है यहाँ पे, देखना और कोशिश करना। मुझे बताओ जल्दी से कमेंट में। देखो बहुत ही सिंपल सा है, फर्स्ट वाला और लास्ट वाला का मल्टीपल कर लो। फर्स्ट वाला और लास्ट वाला क्या है, चार और पाँच ना, कितना होगा, बीस होगा। बीच बीच का गुणा कर लो, आठ फतेह छप्पन, कितना होगा, फिफ्टी सिक्स होगा। क्या ये बराबर हैं दोनों? नहीं। अगर ये बराबर नहीं है तो इसका आंसर होगा नो, ये प्रोपोर्शनल नहीं है। क्यों? क्योंकि इनका बाह्य पद का मल्टीपल और मध्य पद का मल्टीपल बराबर नहीं, इक्वल नहीं है। अगला दूसरा नंबर देखिए, यहाँ पे समझना, ट्वेल्व, एटीन, टू एंड थ्री ये प्रोपोर्शनल है या नहीं है, बताना है, बताओ मुझे जल्दी से, है या नहीं है। देखिए चीजों को समझते चलिए, ये टॉपिक बाय टॉपिक क्लास चल रहे हैं, स्टेप बाय स्टेप। आप इन सीरीज को फॉलो करोगे तो maths में बहुत कुछ सीख जाओगे। 69 नंबर वीडियो हो चुके हैं आज, छोटे छोटे सारे वीडियो हैं, पूरा प्लेलिस्ट में बने हैं, टॉपिक वाइज वीडियो का प्लेलिस्ट है, आप एक बार देखिए, नहीं मिलता है तो कमेंट करिए, हम आपको लिंक दे देंगे, ठीक है। इस सीरीज में कम से कम ढाई सौ वीडियो होंगे, ढाई सौ वीडियो में आप बहुत कुछ, क्या अधिकतर math का सारा कॉन्सेप्ट सीख जाओगे। इनका गुणा करिए, इनका करिए, बारह तिहाई छत्तीस और ये अठारह दूना छत्तीस, दोनों इक्वल आ रहा है, सो क्या है, ये प्रोपोर्शनल है। इसका जवाब क्या होगा, हाँ। टू का ए होगा, हाँ ये प्रोपोर्शनल है। निम्न में कह रहा है इसमें कौन समानुपाती है, बहुत सिंपल है भाई साहब, इनका गुणा करो छप्पन, इनका गुणा करो पाँच तिया पंद्रह, ये बिल्कुल गलत है, नहीं है। इनका गुणा करो नौ का पैंतालीस, पंद्रह तिया पैंतालीस, ये बराबर आ रहा है, है समानुपाती। ये नौ एक कम नौ, सात पचे पैंतीस, ये भी नहीं है, यानी समानुपाती है बी वाला, है ना। कितना आसान, कोई डाउट ना किसी को, नो दिक्कत परेशानी, आगे बढ़े, बढ़िया है, सब अच्छा चल रहा है। चल भैया अगला क्या है, अगला बहुत ही काम की चीज है भाई साहब। अगर आप गणित को लेकर सीरियस हैं, लाइफ को लेकर सीरियस हैं, टाइम आपके लिए मायने रखता है, वैल्यू है समय की आपकी जिंदगी में, तो आप इस बैच को जरूर ज्वाइन करें, अवश्य ज्वाइन करें। नाम मात्र फीस में आपको गणित सिखाने की पूरी गारंटी है, बस आपको पढ़ना पड़ेगा, कोई जुगाड़ नहीं लगेगा, पढ़ना पड़ेगा। अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो पूरा रिकॉर्डिंग वीडियो एक साथ दे देंगे, live class लाइव टेस्ट ये अलग से होगा और फुल कोर्स का पैकेज इकट्ठा मिल जाएगा, पैनल का पीडीएफ मिलेगा, एनसीईआरटी पैटर्न होगा, हिंदी इंग्लिश लैंग्वेज होगी, बिल्कुल जीरो से शुरू होगा। गणित में जिसको कुछ भी नहीं आता उसको भी सिखाएंगे, ठीक है। मिक्स होगा लाइव और रिकॉर्डिंग। इसके बारे में अगर कोई डाउट है तो मुझे बताना। ये सारा पूरा कोर्स का एक बढ़िया सोल्यूशन आपको मिलेगा PVR study ऐप के अंदर। इसमें एक फ्री पैकेज भी है, एक बार जाके आप फ्री वाला जरूर एक्सप्लोर करें। आइए आपके पॉइंट पे चलते हैं। कह रहा है यदि सात आठ एक्स जो भी दिया गया है इनमें समानुपाती है तो एक्स का मान क्या होगा। देखो आगे ना उसी पॉइंट पे, आगे ना उसी पॉइंट पे जो अभी मैं आपको शुरू में बताया था। चलो देखो यहां से काम लगेगा इनका।
अगर कोई भी चार पद समानुपाती है कह रहा है, समानुपाती है मतलब ये कुछ ऐसे हैं, है ना? तुम्हें पता है ऐसे है ना ये? अगर समानुपाती है तो मैं बताया था ए डी बराबर बी सी होता है होता है ना? अभी अभी फार्मूला जस्ट बताया हूँ। तो बाबू क्या होता है मेरे भैया, ए डी बराबर बी सी होता है। हमारा पद जो गायब है वो कौन सा गायब है? ए वाला गायब है। भाई साहब इसको ए मान लो, ये बी ए सी ए डी ना, ए वाला गायब है। यहाँ से ए निकालोगे तो क्या हो जाएगा? बी सी बटा डी, यानी ये हम लगाएँगे सूत्र, ठीक है। तो ए बराबर मतलब एक्स बराबर, समझना है यहाँ पर, बी सी, बी और सी यानी सात और आठ का गुणा, और डी मतलब, और डी मतलब चौदह, ठीक है। तो कितना हो जाएगा? सात अठे छप्पन और चौदह चौका छप्पन, क्या आएगा ये इसका मान? फोर आएगा। क्या आएगा मेरे भाई? फोर आएगा। You can say question number कौन सा है इस सीरीज का? वन नंबर है, वन का डी। बताइए कितना आसान है ना। अगर ये चारों पद प्रोपोर्शनल है, समानुपाती हैं, तो एक्स की वैल्यू फाइंड करनी है। पहला वाला पद गायब था, इसमें बताइए, कह रहा है अगर ये समानुपाती है तो वाई का मान बताइए। If they are proportional then find the value of y. कैसे निकालोगे? बहुत सिंपल है। देखो फार्मूला होता है A D equal B C. मेरे भाई हमें ए का मान निकालना है तो ए का मान ऐसे निकलता है, ऐसे निकलता है ना, अभी कहानी शुरू में बताया हूँ। ए का मान मतलब ए की जगह पर वाई है, बी सी, बी की जगह पर नौ है, आठ है, और डी का मतलब क्या है? छत्तीस है। वाई मतलब क्या हो जाएगा? नौ अठे बहत्तर, छत्तीस दूना बहत्तर, वाई के वैल्यू आ जाएगी टू। You can say to का सी आंसर जवाब सही है। बताइए किसी को कोई तकलीफ तो बताओ मुझे इसमें, नहीं ना? तो ये अगला सवाल है, इसको आप खुद से करोगे मुझे बताओगे। वीडियो बहुत बड़ा हो जाता था, आप लोग देखते नहीं हो कि नहीं? बताइए, सवाल दिख रहा है ना डायरेक्ट स्क्रीन पे, लगातार सवाल आ रहे हैं, इनको आप खुद से करोगे, प्रैक्टिस करोगे, और अगले पार्ट में मैं आपको इनके आगे बढ़ाऊँगा। इसमें अभी बहुत से सवाल हैं अनुपात समानुपात के। और कमेंट में मुझे ये बताना कि आपको अगला कौन सा टॉपिक चाहिए, अगला कौन सा टॉपिक चाहिए ये भी मुझे कमेंट करना, ठीक है। और अगर आप पढ़ाई को लेकर सीरियस हैं, थोड़ा सा भी टाइम नहीं खराब करना चाहते हैं, तो ये बैच जरूर ज्वाइन कर लीजिए। इसके संबंध में ज़्यादा जानकारी के लिए नीचे मोबाइल नंबर चल रहे हैं स्क्रीन पर, उस पर कॉल करिए, व्हाट्सअप करिए। हमारी टीम आपकी हेल्प के लिए सदैव तत्पर है। बहुत बहुत धन्यवाद और हमारे ऊपर विश्वास जताए रहने के लिए हम आपके दिल से आभारी हैं।